कल के वीडियो में मैंने आपको कुछ सब्जियों के पौधे और कुछ फलों के पौधे ग्रो करना सिखाया था घर के ही बीज से। तो मैंने कहा था कि वीडियो लॉन्ग हो रही है, मैं आपको किसी दिन किसी और वीडियो में शेयर कर दूँगी। तो जो बीज मैंने कल निकाले थे उनको हम आज ग्रो करेंगे। वो एक्चुअली बीज नहीं है, बीज ख़रीदने की ज़रूरत ही नहीं। तो यहाँ पर है देखिए करेला और पपीते का प्लांट मैंने आपको दिखाया और शकरकंद का प्लांट दिखाया। उसके बाद फ्रूट्स में ये अमरूद का पौधा है, इसकी फ्रूटिंग मैं आपके साथ शेयर करती ही रही हूँ। कल की निकाली हुई सब्जियों को हम उन्हीं के सब्जियों के फेंके हुए पार्ट से ग्रो करने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. जिन सब्जियों को इस्तेमाल करके हम फेंक देते हैं उन्हीं के टुकड़े हैं। शिमला मिर्च है, मूली है, आलू है, प्याज है, यहाँ तक कि छिलकों से भी हम कंपोस्ट बनाते हैं। फ्री की गार्डनिंग इसी को कहते हैं। तो चलिए कंटेनर से मिल लेते हैं। इस कंटेनर में मैंने मेथी के कुछ दाने बोए थे, अभी तक जर्मिनेट नहीं हुई है और जब होगी तो इसी के बीच में ग्रो हो जाएगी और हो सकता है नहीं भी हो तो हम फिर दोबारा से ग्रो करेंगे, क्योंकि कोशिश करना हमारा काम है। अब इसी कंटेनर को हम यूज़ कर रहे हैं और मिट्टी बनाने का तरीका मेरे चैनल पर है, आप उसको देख लीजिएगा। और या फिर आप हाफ हाफ मिट्टी और रिवर सैंड मिलाकर उसमें ग्रो कर लीजिए, चाहे तो थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट ऐड कर लीजिएगा। तो ये गाजर है, मैं दुकान पर आज सुबह गई थी सब्ज़ी ख़रीदने के लिए, तो वहाँ पर मुझे ये गाजर और चुकंदर भी मिले। ये मैंने लिए इस वजह से क्योंकि इसमें पत्ते ग्रो हो रहे थे, तो मुझे लगा कि ये गाजर हम आसानी से ग्रो कर सकते हैं। जिसकी जड़ कटी हुई होती है उसको नहीं ग्रो कर पाएंगे, लेकिन जिसमें जड़ें होती हैं उसको आप ग्रो कर सकते हैं। चुकंदर को भी आप ग्रो कर सकते हैं इसके सिर्फ टॉप पार्ट से, मूली भी टॉप पार्ट से और ये बीज से शिमला मिर्च। तो फिर इसको बस, और हाँ छोटे से कटिंग से जिस आलू में निकल आती आइस, बस उसको काट लीजिए, आलू इस्तेमाल कर लीजिए। इस तरीके से सब्जियां ग्रो कीजिए। तो फिर अभी मैं इनको लगाती हूँ। आप मिट्टी में और पानी में दोनों तरीके से ग्रो कर सकते हैं, तो मैं दोनों में ही ग्रो करने का तरीका आपको सिखाने वाली हूँ, क्योंकि अक्सर लोग घबराते हैं गार्डनिंग करने से। किचन गार्डनिंग हो, चाहे आपकी इंडोर प्लांट्स हो या फिर आपके फ्लावरिंग प्लांट्स हो, आपको थोड़ी सी घबराहट होती होगी शुरुआत करने में, पर ये वीडियो देखकर आपको बिल्कुल नहीं होगी, क्योंकि ना बीज ख़रीदने हैं, ना मिट्टी बनानी, ना खाद ख़रीदनी है और बस फ्री में आपके पास बहुत सारे प्लांट्स तैयार हो जाने हैं। तो यहाँ पर पहले से जो मैंने ग्रो किया हुआ था मूली, उसमें देखिए पत्ते निकल रहे हैं। मिट्टी को हम हल्का सा खो देंगे, आप चाहें तो बस थोड़ा सा हाथ से भी मिट्टी को एक हल्का सा गड्ढा बनाना है। और ये जितने भी सब्जियों के टॉप पार्ट हैं इनको बस दबाना है और जहाँ से जड़ें निकल रही हैं उन पत्तों को बिल्कुल नहीं दबाना है। ज़्यादा अगर पूरा मिट्टी के अंदर आप दबा देंगे तो वो सड़ जाएगी, गल जाएगी और बिल्कुल भी सब्ज़ी तैयार नहीं होगी आपकी।
और इस तरीके से मैंने पहले भी कई बार ग्रो किए हैं प्लांट्स। तो सब्ज़ी तो नहीं मिलती है, बीज मिल जाते हैं, फिर आप उन बीज से ग्रो कर सकते हैं और साथ में इंजॉय कर सकते हैं क्या पत्ते इसके। इसके पत्तों से, इन सब के पत्तों से आप सब्ज़ी तैयार कर सकते हैं, छोंकने बघारने में ले सकते हैं, सैलेड में इस्तेमाल कर सकते हैं। खाते रहिए पत्ते तोड़ तोड़ कर। प्रूनिंग भी करते रहेंगे, पत्ते भी बढ़ते रहेंगे और साथ में आपका प्लांट भी बढ़ता रहेगा। तो इसमें मिट्टी में लगा देने के बाद मिट्टी पर आपको स्प्रेयर बॉटल की हेल्प से या फिर हाथों की उंगलियों की हेल्प से हल्का हल्का स्प्रे करना होगा पानी से। और फिर क्या करना होगा कि जैसे जैसे मिट्टी को चेक कीजिए, भर के पानी कभी ना दीजिएगा लगाने के बाद इसको। और फ़िलहाल अभी धूप इतनी ज़्यादा नहीं निकल रही है तो आप इसको बस यहीं रख सकते हैं जहाँ पे थोड़ी सी धूप, कभी बदली, कभी पानी, कभी कुछ। तो बस इसी में ये कंटेनर रखा हुआ था तो ये पत्ते ग्रो हो गए। और हाँ, हंड्रेड परसेंट चांसेस आप किसी भी तरह से उम्मीद मत क्या कीजिए, क्योंकि कोशिश करते रहिए करते रहिए, कामयाबी अल्लाह पाक ज़रूर देता है। हार के बैठ जाना हमारा काम नहीं है। अगर किसी चीज़ में कोशिश करते रहेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह पाक उसके रिज़ल्ट्स अच्छे ही देते हैं। ये शिमला मिर्च के बीज हैं, हम इसको स्प्रिंकल कर देते हैं। मिट्टी में हल्का हल्का सा दबा देंगे, बहुत ज़्यादा नीचे नहीं दबाना है इसको। और अगर आप चाहें तो थोड़ी सी रेत ले लीजिए या मिट्टी ले लीजिए और ऊपर से स्प्रिंकल कर दीजिए और बस ढक जाएंगे ये बीज। और सारे बीजों को एक ही कंटेनर में ना डालिए, आप किसी भी प्लांटर में थोड़ी मिट्टी की जगह खाली पाएँ तो वहाँ डाल दीजिए। जब पौधे जर्मिनेट होने लगे, उसमें कुछ पत्तियाँ आ जाएं, पौधा मजबूत हो जाए, उसको जहाँ चाहे रिपोर्ट कर दीजिए। तो ये तरीका था मेरा बिल्कुल फ्री का। अब आलू देखिए, चलो ग्रो करते हैं। देखिए इसमें आइज़ निकली हुई है, इस तरह से रखे रहते हैं आलू। घर में आप छिलका छील लीजिए मोटा मोटा और उसको किसी भी कंटेनर में इस तरीके से दबा दीजिए। आइस को पूरा बिल्कुल नहीं दबाइएगा, बस हल्का सा दबाना है और फिर पत्ते निकलेंगे, फिर बाद में आलू भी बन जाते हैं। तो चलिए ये सारे पार्ट्स मैं ग्रो करती हूँ और इसको मैं पानी में डालती हूँ पूरी। आ, इस तरह से आप शकरकंद को भी ग्रो कर सकते हैं और गाजर भी मैं इसी तरीके से ग्रो कर रही हूँ। मैंने भी शकरकंद के सीड्स इसी तरीके से बनाए थे और प्लांट बनाया था। उसके बाद आज तक शकरकंद के मेरे पास पौधे कम नहीं हुए हैं। तो अगर ये ठहर ना रहा हो तो इसमें आप लकड़ी बीच में लगाकर टिका दीजिए और नहीं तो बस पानी कम कर दीजिए और जितना पानी इसमें आपने डाला है उतने ही लेवल पर भरते रहा करिए। गंदा लगे पानी चेंज कर दीजिएगा और कुछ ही दिन में, बहुत से ज़्यादा आठ दस दिन में इसके पत्ते तैयार हो जाते हैं। फिर आप चाहे तो मिट्टी में ग्रो कर दीजिए और बस यही आसान तरीका है। चुकंदर को भी मैंने आइसक्रीम कप में रख दिया है और बस वो जो पत्ते हैं उसको पानी में नहीं डूबना चाहिए, नहीं तो ये भी सड़ जाएगा, गल जाएगा। इस तरीके से इसमें भी पानी चेंज कीजिएगा और इतना ही पानी लेवल पर रखिएगा। इसको आप चाहें तो बालकनी पर ले जाकर रख लीजिए और चाहें तो यहीं थोड़ी थोड़ी धूप और थोड़ी थोड़ी छाई में रख दीजिए।
और वीडियो अच्छा लगा हो फ्रेंड्स तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं इसकी अपडेट के साथ इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।